हेलो एविवन आज हम लोग पर एगे चैप्टर टू पॉल्नोमियल जो कि आपका बोड यहां में 3 से 4 कुष्चन बनता है इससे तो स्टार्ट करते हैं हम लोग मौनोमियल से मौनोमियल क्या होता है है जिसका एक ही टर्म हो जैसे एक्स 3x हो गया 5x हो गया एक्स क्या हो यहां पर वारेवल हो गया फिर आते हैं बाइनोमियल मैनोमियल क्या होता है जिसके दो दू टर्म होता है जैसे 2x nurturing से स्ट फ्लस टू सित उए प्लस 7 अधो वारेवल हम लोग क्या दो भी कुछ भी ले सकते है empty यो waiting to have a astronauts helps हो आ biking कि वर देग Bagel dah इसमें क्या होता है एक variable होता है जो एक वारियेवल होता है और जो बिना वारियेवल के होता है उससे करते हैं constant term फिर आते हैं polynomial polynomial में having many terms poly means many, polynomial means terms fx equal to an इसको अगर हम फॉर्म में लिखेंगे है फॉंक्शन के फॉर्म में क्या लिखेंगे है एन एक्सन प्लस a n-1 x n-1 प्लस से लेकर an x plus a 0 एकल टू यह आपका होगया polynomial का form जहां पर यह जो term है आपका यह पूरे term को करते हैं term of a polynomial और जो an होगया यह होगया an-1 होगया a 1 होगया a 0 यह क्या होगया coefficient of x coefficient क्या होता है जो x के साथ होता है जैसे कि यहां पर इस example से ले सकते हैं जैसे 6y प्लस 7 है sorry 6y प्लस 7 है तो 6y में क्या है y के साथ क्या है 6 आपके यह 6 क्या होगया यह आपका इसका coefficient होगया किसका y का तो coefficient of by क्या कहेंगे यहां पर 6 ठीक है फिर आते हैं नेक्स टम क्या होता है आपका degree of polynomial degree कह सकते है इसको power of polynomial भी कह सकते है अब जैसे power क्या होगा जो exponent form में होगा वाल लिए यहां पर आपका x का power n x का power n तो यह n जो है वो क्या होगया degree जैसको हम क्या कह सकते है power ठीक है फिर आते हैं अब जैसे इसमें भी degree अगर degree 1 होगा तो इसको कहेंगे linear polynomial degree 2 होगा तो इसको कहें quadratic polynomial ठीक है तो यहां कहाते linear polynomial में क्या होगा degree 1 having polynomial of having degree 1 for example ले ले लेते है px equal to 3x plus 5 ठीक है जैसको इस फॉर्म में भी लिख सकते है इसका फॉर्म में अगर लिखना होगा क्या होगा ए ए एक्स प्लस बी बी कॉंस्टेंट हो गया ए एक्स क्या होगा आपका ए होगा कोफिशेंट आप एक्स इसका लिनियर परनोमियर फॉर्म होगा फिर आतें क्वारेटिक परनोमियर क्वारेटिक परनोमियर क्या होता परनोमियर अफ दिगरी 2 इसका फॉर्म क्या होगा एक स्क्वार ब्लस प्लस सी ठीक है इसका एक्जामपल लेता है कोई भी एक्जामपल टू एक्जास क्वार प्लस 3x प्लस 5 यह इसका एक्जामपल वे क्वाडेटिक पॉनोमिल का फिर आते हैं आपका क्यूबिक पॉनोमिल में देखते हैं क्या क्या क्यूबिक मिन्स तीन है तो इसका डिगरी क्या होगा तीन होगा अब देखिए 6x cube प्लस 6x square 3x plus 2 इसका एक्जामपल में है अब इसमें ज़्यारे डिगरी किसके आखे हैं 2b 3b 1b 1b 10 już में सबसे ज़्यादा जिसका भी पावर होगा, जो भी वैरियवल में सबसे मैकसिमम जब पावर है क्या है वो 3 है, यही सका क्या होगा? डिगरी इस इक शेयर फॉंक्शन का, डिगरी, क्या होगा? 3 हम क्या कह सकते, सबनाुमिन मेर के гл comments 2 लीकिटिंटे सीय है तुक्राइए क्या हो गया क्यों ट्रॉं ठीरी में या हटरणा देए X Q plus 6 X square plus 2 X plus 8 इसका फॉर्म में लिखना होगा क्या लिकिने A X to power 4 plus B X q plus C X square plus B X plus E इसका फॉर्म होगा इसका जंदर फॉर्म होगा फिर आते हैं वैल्यू और पॉल्नोमिल क्या होता है किसी भी पॉल्नोमिल का क्या वैलू आएगा अगर कि कव आएगा जाएगा जब हम कुछ इसमें वैल एक्स का वैल्यू अगर कुछ रोच करते हैं उस वैल को क्या सपोज मानते हैं अल्फा एक्जामपल समझता है नहीं है एक एक्जामपल लेते हैं Fx क क्फ़ल्टू 2X2 2X2 2X3 3X6 ठीक है और हम यहां एक्स का वैलुवान लेता है तो क्या होगा ? F1 इकॉल 2 2 मॉल्टिप्लाई 1 का स्क्वाईर प्लस 3 का 3 इंटो 1 प्लस 6 तो 2 प्लस 3 प्लस 6 इकोल तो 9 प्लस 2 11 ये इसका क्या हो गया वैलू of fx मेंज कि polynomial polynomial fx कब at ये वन x इकोल टो 1 at x कोल टो 1 क्या हो गया इसका वैलू fx कोल टो क्या हो गया 11 ठीक है ये इसका वैलू हो गया फिर आते हैं 0 of the polynomial 0 of the polynomial 0 of the polynomial fx कोल टो 0 bet इसकालशोचोच गज़कर गज़करே ड़कर बाभ Highway वैus सब्सकालशोचोचोचोचोच टो प्यूब rash exemplu